नमस्कार दोस्तों, मैं मुकुंद राउत, आपका स्वागत है laundry knowledge and chemicals में। दोस्तों, तेल के दाग। दोस्तों, तेल के दाग हमारे लॉन्ड्री के लिए बहुत ही कॉमन दाग है और साड़ियाँ और तेल के दाग, इनका तो बहुत गहरा रिश्ता है, क्योंकि जो भी साड़ियाँ पे ड्राई क्लीन के लिए आ जाती है तो उस पे देखते हैं दोस्तों तो ज़्यादातर तेल के ही दाग होते हैं। और ये तेल के दाग, ये जो स्पॉट दिख रहे हैं दोस्तों, ये धूप है, ये कलर उड़ा है ऐसा दिख रहा है, मगर ये धूप का है। तो दोस्तों, तेल के दाग हमारे लॉन्ड्री के कॉमन दाग है और तेल के दाग के लिए हमारे पास परफेक्ट केमिकल है, एक्सल स्टेन रिमूवर। तो दोस्तों, प्रोसीजर क्या होती है कि जैसे ही हमारे पास तेल के दाग के लिए कोई कपड़े आते हैं तो उसको हम चेक कर लेते हैं पहले। ये देख सकते हैं, ये साड़ी है, ये बहुत बड़ा धब्बा है साड़ी पे, तो हमने ये पूरा धब्बा है बड़ा, तो हमने क्या कर दिया, यहाँ पे चेक कर दिया कि तेल का दाग परफेक्ट निकलता है। ये देख सकते हैं, इसको चेक कर लिया है। और ये सिल्क की साड़ी है, ये देख सकते हैं, यहाँ पे हमने, यहाँ पे ये तेल का दाग निकलता है। यहाँ पे हमने प्लस का, ये देखिए प्लस बनाया है, तेल का बड़ा दाग है और तेल के दाग पे हमने एक्सल स्टेन रिमूवर लगाया, सूखने दिया और फिर हमने चेक कर लिया कि ये तेल का दाग परफेक्टली निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों, जनरली क्या होता है कि हमारे पास जब इस तरह की साड़ियाँ आ जाती है तो ड्राई क्लीन के लिए हमारे यहाँ बहुत कम रेट है साड़ियों का, सौ रुपये साड़ी ड्राई क्लीन के लेते हैं। और उसमें भी क्या है कि सौ रुपये के नीचे ही बहुत लोग ले लेते हैं और फिर हम उनसे ज़्यादा भी नहीं ले सकते, वो सत्तर अस्सी रुपये लेते हैं तो हम ज़्यादातर सौ रुपये ले सकते हैं। मार्केट के हिसाब से चलना पड़ता है, उससे ज़्यादा नहीं ले सकते। और फिर क्या होता है कि इसी तरह से अगर तेल के दाग के लिए हमारे पास कुछ साड़ियाँ आ जाती है तो इनका हम ज़्यादा रेट ले लेते हैं।
तो दोस्तों, जनरल क्या करते हैं हम, डस्ट लिफ्टर का सोल्यूशन बना लेते हैं और कलर देने के ब्रश से जहाँ जहाँ दाग है वहाँ वहाँ लगा देते हैं और फिर उसी तरह से क्या करते हैं कि वॉश कर देते हैं। N I D dust lifter colour guard और सॉफ्ट प्लस में वॉश कर देते हैं तो बहुत ठीक ठाक दाग निकल जाते हैं या पूरे निकल जाते हैं। और अगर कस्टमर हमें कहता है कि हमें गारंटी चाहिए, ये तेल के दाग निकल जाना चाहिए, तो दोस्तों हम गारंटी भी दे देते हैं, कौन सी भी साड़ी हो उस पर अगर कितने भी तेल के दाग हो तो उसकी भी हम गारंटी दे देते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं, हम एक्सल स्टेन रिमूवर लगा देते हैं और फिर उससे हल्का सा ब्रश कर देते हैं टूथब्रश से, उसे सूखने देते हैं और सूखने के बाद में उसको क्या करते हैं हम वॉश कर देते हैं तो वो पूरे तेल के दाग निकल जाते हैं। और फिर उसको प्रेस करके देखते हैं अगर कहाँ तेल के दाग बचा है क्या और जो है वो निकला है या नहीं निकला है। अगर नहीं निकला है तो यही क्रिया हम डबल करते हैं, एक्सल स्टेन रिमूवर लगा देना, टूथब्रश से या हाथ से उसको रबिंग कर देना, सूखने देना, फिर N I D dust lifter colour guard में वॉश कर देना और कस्टमर को 99 percent to 100 percent guarantee दे देते हैं कि तेल के दाग निकालने की। तो अभी ये जो चार साड़ियाँ है, ये साड़ियाँ तेल के दाग के लिए ही आई है और हमने इसको एक साड़ी का पाँच सौ रुपये ऐसा चार्ज लगाया है कि 500 ले सकते हैं, 600 ले सकते हैं, आपके हिसाब से ले सकते हैं। और हमें इस पे खर्चा कितना आ जाएगा दोस्तों, ज़्यादातर तीस चालीस रुपये खर्चा आ जाएगा, ज़्यादा खर्चा नहीं आता है। फिर भी हमें ज़्यादा चार्ज लगाना है क्योंकि जनरल तरीके से तो कस्टमर रेट नहीं देता और हम अगर इसी तरह का कोई हटके काम करते हैं जो कोई कर नहीं सकता तो उसका चार्ज लगा देना चाहिए, क्योंकि कस्टमर भी वो चार्ज दे देता है क्योंकि उसके पास भी कोई ऑप्शन नहीं होता और हम भी मेहनत करते हैं तो उसका चार्ज लगाया तो कोई बुरी बात नहीं है और उसको हम गारंटी भी दे देती है। कस्टमर का भी काम हो जाता है और हमारा भी काम हो जाता है। तो इसीलिए एक साड़ी का पाँच सौ छः सौ रुपये लगा के गारंटी आप तेल के दाग की दे सकते हैं। इन सभी साड़ियों का हमने चेक कर लिया और गारंटी दे देते हैं कि अगर इस पे तेल के धब्बे पे अगर फिर वो मिट्टी खींच लेता है, फिर वहाँ पे अगर तेल के दाग दिख जाते हैं तो उसको भी हम गारंटी दे देते हैं कि आपका वॉशिंग डबल करके दे देंगे। मगर ज़्यादातर ऐसी नौबत नहीं आती है और तेल के दाग 100 percent to 99 percent निकल जाते हैं। कितने भी साड़ी पे तेल के दाग हो गारंटी दे देते हैं, पाँच सौ छः सौ रुपये लगा देते हैं। और जो लोग एम टी ओ सोलवेंट में मशीन में पेट्रोल वॉश करते हैं, उन वो भी लोग हमसे जुड़े वाले हैं बहुत सारे, और वो भी गारंटी नहीं दे देते हैं। बस फ़ायदा ये होता है कि कलर उनका जैसे को वैसा रहता है, कलर डैमेज नहीं होता। बस वो भी लोग कहते हैं कि छः सौ रुपये लेकर एम टी ओ सोलवेंट और मशीन में वॉश करके भी हम तेल के दाग नहीं, की गारंटी नहीं देते। और ऐसा भी होता है कि हम उतना खर्चा करके भी तेल के दाग नहीं निकलते। तो फिर हमारे पास तेल के दाग के लिए एक परफेक्ट सॉल्यूशन है, एक्सल स्टेन रिमूवर। बस इसको थोड़ी मेहनत करना पड़ती है और फिर यही मेहनत का हम चार्ज लगा देते हैं। तो इसी तरह से अभी ये जो दाग है, तो दोस्तों ये साड़ी में तेल के साथ साथ ये ये ब्लैक स्टेन भी है। ये देख सकते हैं कि हमने कैसा परफेक्ट तेल का दाग निकाल दिया है यहाँ पे बड़ा स्पॉट को टारगेट करके। और इसका भी हमारे पास परफेक्ट इलाज है। दोस्तों हमारे पास केमिकल ऐसे हो जाना चाहिए कि वो उसका रिजल्ट परफेक्ट आ जाना चाहिए और वो केमिकल ने सेकंडों में काम करना चाहिए और वो केमिकल, एक ही केमिकल बहुत सारे दाग निकलना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हर दाग के लिए अलग अलग केमिकल हो, एक ही केमिकल बहुत सारे दाग निकाले। दूसरी बात, वो दाग निकाले तो सेकंडों में निकाले, ऐसे घंटों में नहीं। तो ठीक उसी तरह से हमारा ये S C I stain remover, जहाँ पे भी आपको ग्रीस का दाग दिख जाता है, कितना भी पुराना हो, कितने भी बार वॉश किया वाला हो, हम कस्टमर को कुछ नहीं बोल सकते, बस इतना बोलेंगे कि आपका दाग निकल जाएगा। 99 परसेंट टू 100 परसेंट गारंटी, बस इतना ही बोलना है। आपने वॉश करके लाया, धो के लाया, पुराना हो गया, ऐसा कुछ नहीं बोलना है दोस्तों। ये देख सकते हैं, ये जो दाग है ये पूरी तरह से निकल गया, ये आप देख सकते हैं। ठीक इसी तरह से ये दाग को टारगेट करते हैं, ये देख लीजिए, लगाते ही खुल जाता है। ये देख लीजिए, ये पूरा ग्रीस का दाग निकल गया। इसी तरह से जो ग्रीस के दाग है उसके लिए हमारे पास परफेक्ट इलाज है, इसलिए तेल के साथ साथ ये भी दाग हम निकाल सकते हैं। ये देख लीजिए, ये ग्रीस के दाग है। पहले एस सी आई बिगर कपड़ा गीला किए और फिर एक्सल।
और आप देखेंगे कि ये ग्रीस का दाग सेकंडों में परफेक्ट निकल जाता है। दोस्तों, आपके लॉन्ड्री में अगर ग्रीस के दाग का कपड़ा आ जाता है, कलर वाला हो, वाइट हो, कौन सा भी हो, तो आप उसकी शॉप पे ही गारंटी दे दीजिए कि आपका दाग निकल जाएगा और उनको एक कपड़े का सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये चार्ज लगा दीजिए। जनरल कोई काम नहीं करता तो कस्टमर भी दे देता है, उनका भी फ़ायदा हो जाता है कि फिर दाग निकलने की गारंटी मिलती है उनको भी। और हमारा फ़ायदा ये हो जाता है कि हमारे पास परफेक्ट केमिकल है तो परफेक्ट दाग निकल जाते हैं। तो ये देख सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, ये चारों साड़ियों की दाग निकलने की गारंटी दे दे, दे दी है हमने और इनको 500-500 रुपये चार्ज किया है और पूरे दाग निकाल के दे देंगे। ठीक इसी तरह से आपके पास जो भी साड़ी आती है तेल के दाग के लिए आप जनरल ड्राई क्लीन कर दीजिए, उसमें कोई गारंटी नहीं आती है। जनरल आप उसको डस्ट लिफ्टर का सोल्यूशन लगा दीजिए और वॉश करके दे दीजिए। अच्छा कस्टमर है तो यस एक्सल स्टेन रिमूवर लगा दीजिए और तेल के दाग की गारंटी माँगता है कोई तो उनको कहना पेट्रोल वॉश करना पड़ता है और एक साड़ी के 500-600 रुपये भी लगा के उनका गारंटी से काम करके दे सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।